हेलो फ्रेंड्स, सर्दियां आ जाएं और हम सरसों पालक ना बनाएं ये तो हो ही नहीं सकता है। इस वीडियो में मैं आपके साथ पंजाबियों की स्पेशल डिश सरसों पालक की रेसिपी शेयर करूंगी। आज का वीडियो बिना स्किप कीजिए देखिएगा, इसमें ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी जिसमें देख करके मुंह में पानी आ जाएगा। तो आइए बनाते हैं ये शानदार डिश। इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो सरसों और आधा किलो पालक ली है। पालक डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, पाचन में सुधार करती है और ये ऊर्जा का बहुत अच्छा स्रोत है। हरी सब्जियों में विटामिन्स और मिनरल्स की भरपूर मात्रा पाई जाती है। हरी पत्तेदार सब्जियों से वजन भी नियंत्रण में रहता है और ये आंखों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती हैं। इस रेसिपी में केवल आपको सरसों और पालक का साग बनाना सिखाऊंगी। इसमें मैंने मेथी और बथुआ नहीं लिया है। दोनों की क्वांटिटी मैंने इक्वल ली है। हरी सब्जियों में मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसको दो तीन बार अच्छे से धो लेना है। एक बारी नल के पानी से धो लीजिए और एक बारी आप फ्रेश वाटर से धो सकते हैं। इसमें फ्लेवर के लिए मैंने एक इंच अदरक ली है, छः सात लहसुन की कलियाँ ली हैं और दो हरी मिर्चें ली हैं जिन्हें बारीक काट लिया है मैंने। सरसों पालक को धोने के बाद ही अच्छे से हम काट लेंगे। आप चाहें तो इसे रफली ऐसे भी कुकर में डाल सकते हैं बिना चॉप करे। मैंने इसको रफली ही चॉप करा है थोड़ा थोड़ा और इसे मैं कुकर में ऐसे ही डाल दूँगी। यहाँ पे इसे मैंने कुकर में पूरा डाल दिया है सरसों और पालक को। हरी पत्तेदार सब्जियाँ अपने आप पानी छोड़ देती हैं, इसलिए मैं इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालूंगी। यहाँ पे मैंने सरसों और पालक को कुकर में अच्छे से डाल दिया है। यहाँ पे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अदरक का पेस्ट मैंने थोड़ा सा बना लिया था। अदरक यहाँ पे मैंने कद्दूकस कर ली है और लहसुन की कलियाँ छः सात ली हैं जिन्हें मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, वो भी यहाँ पे डाल देंगे। आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे नमक लिया है। अब मैं कुकर को यहाँ बंद कर दूँगी और एक सीटी लगाऊंगी। उसके बाद पंद्रह बीस मिनट के लिए धीमी आंच पर इसे पकाना है। जब तक ये पक रहा है तब तक इसका तड़का बना लेते हैं। तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं और दो टमाटर लिए हैं जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है। चलिए तड़का लगा लेते हैं इसमें। तड़के के लिए मैंने कढ़ाई ली है जो भारी तेल की कढ़ाई है। इसमें मैंने एक कड़ची के लगभग यहाँ पे देसी घी लिया है। पंजाबी डिशेस में घी से ही बहुत अच्छा स्वाद आता है, तो आप घी की क्वांटिटी इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पे घी पिघल गया है तो हम इसमें यहाँ पे प्याज ऐड कर देंगे जो बारीक काट के रखे थे। प्याज को हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे, ज़्यादा इसको ब्लैक नहीं करना है। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। अब प्याज अच्छे से भून गए हैं। यहाँ पर इस स्टेज पर यहाँ पर थोड़े से टमाटर जो मैंने बारीक काट लिए थे इसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी थोड़ी देर तक हम थोड़े चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे जब तक इसका जो कच्चापन ना निकल जाए। आप थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं यहाँ पर ताकि जल्दी पक जाए।
देखिए आप यहाँ पर थोड़ा सा घी रिलीज़ कर रहा है यहाँ पर। तो इस स्टेज पे हम अब मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब यहाँ पर लाल मिर्च ली है। मिर्च अपने अकॉर्डिंग आप थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी ली है, हल्दी ऐड कर देंगे। यहाँ पे मसाले तो अच्छे से भुन गया है, इसका tadka रेडी हो गया है। अब हम कुकर चेक कर लेते हैं, कुकर में साग पक गया है कि नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पे साग में से धुआं निकल रहा है काफ़ी अच्छा, और ये अच्छे से पक गया है। और कितना कम क्वांटिटी हो गई है इसकी। एक किलो साग मैंने लिया था यहाँ पर सरसों पालक, और इसकी क्वांटिटी देखिए कि थोड़ा सा बन गया है। साग को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। आप चाहे तो इसे मथनी से घोट भी सकते हैं, लेकिन घुटा हुआ साग बच्चे नहीं खाते हैं। मिक्सी में बारीक पिसा हुआ साग ही बच्चे खाते हैं, इसलिए मैंने इस मिक्सी में बारीक पीस लिया है इसे। अब साग को जो इसमें तो tadka रेडी किया था उसमें ऐड कर देंगे इस पिसे हुए साग को, और इसको पाँच छः मिनट तक हम धीमी आंच पे पकाएंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है साग का, मन करता है इसे अभी खा लें। इसकी कंसिस्टेंसी और टेक्सचर बहुत बढ़िया लग रहा है। इसे मक्की की रोटी के साथ खा सकते हैं, सादी रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चाहे तो आप चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ है। और इसका जो फ्लेवर है, खुशबू, लहसुन की खुशबू जो है पूरे घर में ऐसे फैल जाती है, तो मज़ा ही आ जाता है सर्दियों में। और ऊपर से आप इस पर घी का थोड़ा सा डाल दें, थोड़ा सा घी या बटर डाल दें तो और भी ज़्यादा इसका जायका तिगुना हो जाता है। तो ये साग की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये बहुत जल्दी बन जाती है। मैंने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं डाले हैं इसके अंदर, बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है। सिर्फ सरसों और पालक से बनाई गई रेसिपी है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस विंटर।
क्यों आ रहा है ना मुंह में पानी आप सबके।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ट्रिपल नाइन tadka को आप व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कीजिएगा। मैं जल्दी ही हाजिर होती हूँ एक और अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.